Finally XUV300 facelift 29 अप्रैल को लॉन्च होने वाली है। तभी गाड़ी के प्राइजेज आएँगे और क्या क्या फीचर्स हैं वो पूरी तरह से पता चलेगा। बाकी बात करते हैं दूसरे Teasor के बारे में। आज ही कंपनी ने दूसरा Teasor लॉन्च किया है महिंद्रा ने। पहले Teasor के बारे में हमने बात कर रखी है। अगर आप लोगों को फर्स्ट Teasor की वीडियो देखनी है तो वीडियो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, आप लोग वहाँ पर जाके लिंक पे वीडियो देख सकते हैं। तो भाई बात करते हैं गाड़ी के फ्रंट के लुक्स की। तो फ्रंट से आप लोग ध्यान से देख सकते हैं कि इस बार गाड़ी के जो डीआरएल्स हैं वो बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन की देखने को मिलेगी। सी टाइप हम लोग कह सकते हैं। तो भाई उल्टा सी आप लोगों को बहुत ही बढ़िया देखने को डीआरएल्स मिलेंगी। साथ ही साथ हेडलाइट जो है वो प्रोजेक्टर देखने को मिलने वाली है। ऊपर की तरफ आप लोग ध्यान से देख सकते हैं। और प्रोजेक्टर के नीचे राइट साइड अगर ध्यान से देखें तो XUV3XO की बैजिंग जो है वो देखने को मिलेगी। और भाई नीचे की तरफ फॉग लैम्प जो है वो देखने को मिलेंगे। भाई साथ ही साथ बात करते हैं गाड़ी के ग्रिल्स के बारे में। तो ग्रिल्स आप लोग देख सकते हैं वीडियो में कि पियानो ब्लैक फिनिश की ग्रिल जो है वो देखने को मिलेगी। और भाई गाड़ी के अंदर गोल्डन कलर दिया गया है, तो बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन जो है वो गाड़ी का देखने को मिल रहा है। भाई बात करते हैं गाड़ी के रियर लुक्स की तरफ। तो भाई आप लोग ध्यान से देखिए कि कनेक्टेड टेल लाइट्स आप लोगों को देखने को मिलेंगी। बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन आ रहा है रियर का। और भाई आप लोगों को सुनने में आ रहा है कि दो पार्किंग सेंसर्स गाड़ी के अंदर देखने को मिलेंगे। 360 डिग्री व्यू भी देखने को मिलेगा। बात करते हैं गाड़ी के साइड लुक्स की। तो भाई साइड से एक बार गाड़ी को ध्यान से देखिए तो कर्व गाड़ी के अंदर बहुत सारे दिए गए हैं। और भाई साथ ही साथ क्वार्टर पैनल जो है वो आप लोगों को ब्लैक फिनिश के अंदर देखने को मिलेगा। ब्लैक गार्निश जो है काफ़ी बढ़िया रखी गई है इस बार। आप लोगों को रूफ रेल्स भी देखने को मिलेंगे। रूफ रेल्स जो है वो भी ब्लैक कलर के अंदर देखने को मिलेगी। भाई काफ़ी बढ़िया डिज़ाइन इस बार गाड़ी का रखा गया है। बात करते हैं गाड़ी की sunroof के बारे में। तो भाई sunroof आप लोग ध्यान से देख सकते हैं कि गाड़ी के अंदर पहले जो sunroof आया करती थी वैसी sunroof नहीं आ रही है। आप लोगों को इस बार Panoramic sunroof गाड़ी के अंदर देखने को मिल रही है। भाई सुनने में आ रहा है कि बेस मॉडल से ऊपर वाले मॉडल में आप लोगों को पहले जो sunroof आया करती थी वो देखने को मिलेगी। और भाई अब जो टॉप एंड वेरिएंट में आएगी वो Panoramic sunroof गाड़ी के अंदर देखने को मिलेगी। तो भाई देख लीजिए आप एक बार इंफोटेनमेंट डिस्प्ले को ध्यान से। तो इंफोटेनमेंट डिस्प्ले जो है वो आप लोगों को 10.25 इंची की देखने को मिलेगी। टच कंट्रोल्स होंगे। साथ ही साथ इस बार आप लोगों को गाड़ी के अंदर जो डैशबोर्ड है वो बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम रखा गया है। जैसा XUV400 electric के अंदर आता है, थोड़ा बहुत मिलता जुलता उसी के जैसा लगेगा। पुश बटन स्टार्ट आप लोग देख सकते हैं। स्टीयरिंग कंट्रोल्स आप लोगों को देखने को मिलेंगे। और भाई सुनने में आ रहा है कि इस बार गाड़ी के अंदर एडास फीचर जो है वो भी देखने को मिल सकता है। तो भाई टोटली कहें तो महिंद्रा ने इस बार बहुत ही प्यारा और बहुत ही बढ़िया जो है वो गाड़ी लॉन्च करने वाली है। भाई देखो शार्क फिन एंटीना आप लोगों को देखने को मिलेगा और साथ ही साथ एंटीना भी देखने को मिलेगा।
रियर की तरफ से बात करें तो आप लोगों को वाइपर्स भी देखने को मिलेंगे और भाई X U V three X O की बड़ी बड़ी बैजिंग जो है वो गाड़ी के अंदर देखने को मिलेगी। तो भाई इंतज़ार है अब बस गाड़ी के लॉन्च होने का। गाड़ी जो है वो ट्वेंटी नाइन्थ अप्रैल को लॉन्च होगी और सुनने में आ रहा है कि गाड़ी का जो प्राइस है वो एक्स शोरूम बेस मॉडल का आठ लाख निन्यानवे हज़ार रुपये से गाड़ी जो है वो स्टार्ट हो जाएगी और टॉप एंड वेरिएंट जो है वो उन्नीस लाख रुपए तक का देखने को मिल सकता है। तो भाई वीडियो करते हैं यहीं एंड। अगर आप लोगों के X U V three X O से रिलेटेड कोई और भी डाउट्स हैं तो आप लोग अपने डाउट्स कमेंट में जाके बता सकते हैं। हम आप लोगों के सारे डाउट्स नेक्स्ट वीडियो में क्लियर कर देंगे। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, कॉमेंट करना, हमारे चैनल Anil Singh को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।